समझा प्लस से बोले है डिप्टी सीम केशर प्रसाद मौरे सीम योगी की पीम मोदी सेश सिस्टा चार भीट होने वाली है यूपी के विकास और सरकार की नीटियों पर चर्चा हो जो ये बात की है दरसल केशर प्रसाद मौरे ने उन्हें कहा है कि ये मात्रे की शिष्टा चार भीट है और इसे के साथ उन्हें ने ये भी कहा कि यूपी के दिकास और सरकार की नीटियों पर चर्चा की जानी है महत्पूर्ण बैटक होने वाली है केशे प्रसाद मौरिया हमारे साथ बात करने के लिए उत्तर प्रदेश के उप मुख्य मंतरी है सर आज जुनसिन गड़करी से बैटक हो रही है क्या कुछ रखा जाएगा एजंडा आपके सरकार के तरफ एजंडा साथ है उत्तर प्रदेश का विकास उत्तर प्रदेश की सड़के राजजमार्गों को राश्री राजमार्ग बनाना बड़े सहरों में जो दूसरे तमाम राश्री राजमार्ग जा रहे हैं उनको रिंग रोड बना करके जोडने का प्रस्ताओ और जो पिश्वी सरकार के समय में राशठी राच मारगों के बनाने के मार्ग में बादाधा डाली गई पहले एनोसी नहीं दी गई, एनोसी दिया गए तो इलादीकार्यों के माध्यम से भूमी अधिग्रहन की प्रक्रीया में बादाधा डाली गई इसलिए यूपी विकास में पिछड रहा था तेजी से काम चल ला है एकास्तर राजमार्गों को राश्टी राजमार्ग बनाने का प्रस्ता हो दिया लिया है प्रधान मंत्री से भी मुलाकात होने वाली है योगी जी भी जा रहे हैं भी जा रहे हैं योपी के विकास पर सारा ध्यान केंद्री थे और योपी की सरकार ने कर्ज माफी का फैसला किया है और जो समस्या देश के अंदर थोड़ी बहुत दिख भी रही है वो कांग्रेस की घटिया राजनीती का प्रणाम है और मैं यह कह सकता हूं कि राहूल गांधी जी की फोटो आजकल छप नहीं रहे हूँ फोटो छपाने के लिए इस प्रकार का चले के शब मार्या की माने तो यूपी का विकास देजगती से हो इसलिए आज दो महत्पून बैटक होने वाली है रेल मंत्राले के साथ जितनी भी एहम सड़कें उसमें आरोवीज बनाए जाएंगे यानि अंडर पास से सुचारू धंक से ट्रैफिक निकल जाए और साथी नए नैशनल हाईवे की मनजूरी बिया नितन गर्करी से मुलाकात के बाद मिल सकती है कैमरामेन रजनीश के साथ राखुल डबास दिली समाचा प्लस तो आज मुलाकात होने वाली है और बेहद एहमी मुलाकात होगी जादा जानकारी निंगे सीधे स्पीश मेरे साथ हमारी समवादाता राखुल डबास चुट चुट चुटे हैं राहुल बहुत खासी मुलाकात होने वाली है साथ ही साथ परिवेहन मंतरी नितन गड़करी से भी बाद चीत होगी और सडकों को लेकर बाद चीत होगी तो कुछ एहम आज हो सकते हैं फैसले करीबन साड़े पांच शे घंटे तक के आसपार तुष गोईल के साथ बैटक चलते जिसमें सी एम योगिया इतिनाथ के साथ चार और मंतरी में मौजूद थे जिसके बाद वो वित्यमंतिर अरुन जेटली से मिले और अरुन जेटली से साथ दस बजे के आसपास मुलाकात हुई वो भी तब जब अरुन जेटली प्रदान मंतरी के से मिलकर उनके घर से लोटे थे जिसके बाद हमिश्चा से मुलाकात हुई यानि प्रदान मंतरी से मुलाकात से पहले तीन लोगों से हमिश्चा अरुन जेटली से मुलाकात हो चुकी फिश्गोल से मुलाका चुकी पर हर मंतरिकी म्लाकात चार ठान के हैं लेकिं विकास की यो जनाओ को लेकर साहरंपूर के बाद ऑड़ज जो गटना करम बने उसको लेकर राजपते जुनाओं को लेकर सरकार के नीतियों को लेकर तमाम चीजों को उपर एहम चर्चा की चीज़ी खास दोर परदाए चले राहू शुक्री आपका पूरी जानकारी देने के लिए तो ये एक महद सच्टा चार मुलाकात है लेकिन तमाम नीतियों को लेकर उसमें बाद चीज़ दरू की जाएए